नमस्कार दोस्तों, मैं bhupendra mishra स्वागत करता हूं आप सभी का छत्तीसगढ़ के सीजीपीएससी और व्यापम के ऑनलाइन वीडियो क्लासेस में। दोस्तों, आज के video में आप लोग को जो 2018 का जो padma award है किसको किसको मिला है ये बताऊंगा दोस्तों, पूरा डिटेल में है। साथ ही साथ मैं इस video में ये भी बताऊंगा कि पद्म विभूषण क्या होता है, पद्म भूषण क्या होता है, padma shri क्या होता है। video को लास्ट तक देखिएगा, आप लोगों के लिए video जरूर मददगार साबित होगा। video स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, यदि अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल bhupendra mishra को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। video अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का video. तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों हम लोग कि पद्म विभूषण क्या होता है। तो याद रखिएगा दोस्तों, जो पद्म विभूषण सम्मान है ये भारत सरकार द्वारा दिया जाने वाला दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। भारत सरकार द्वारा दिया जाना दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है दोस्तों? पद्म विभूषण है। और पहला कौन सा है दोस्तों? तो भारत रत्न। पहला सम्मान क्या होता है? भारत रत्न होता है। याद रखिएगा ये किनको दिया जाता है? देश के लिए असैनिक क्षेत्रों में बहुमूल्य योगदान के लिए दिया जाता है। ध्यान देना, असैनिक क्षेत्रों में के लिए दिया जाता है। और ये सम्मान भारत के राष्ट्रपति द्वारा दिया जाता है। पद्म विभूषण सम्मान कौन देता है दोस्तों? तो भारत का राष्ट्रपति देता है। और ये कब से स्टार्ट हुआ है? तो 2 जनवरी सन उन्नीस सौ चौवन से। कब से स्टार्ट हुआ है दोस्तों? 2 जनवरी सन उन्नीस सौ चौवन में। अब देखिए ये है पद्म विभूषण, इसके फ्रंट व्यू में क्या है? पद्म विभूषण, देवनागरी लिपि में लिखा है पद्म विभूषण। और जो इसका बैक साइड है दोस्तों, इसमें क्या है? भारत का जो अशोक स्तंभ है वो बना है। ये देखिए भारत का अशोक स्तंभ है और यहाँ पर पद्म विभूषण लिखा है फ्रंट व्यू में। इसका फीता कौन से रंग का है दोस्तों? लाल रंग का फीता होता है। अगला है दोस्तों पद्म भूषण। देखिए पद्म विभूषण के बाद तीसरा नागरिक सम्मान कौन सा आता है दोस्तों? पद्म भूषण आता है। दोस्तों तीसरा नागरिक सम्मान कौन सा है? तो पद्म भूषण है। ये देखिए ये है अपना पद्म भूषण। यहाँ पे फ्रंट व्यू में क्या लिखा है? पद्म भूषण, देवनागरी लिपि में लिखा रहता है। यह सम्मान किसी भी क्षेत्र में विशिष्ट एवं उल्लेखनीय सेवा के लिए प्रदान किया जाता है, मतलब किसी भी क्षेत्र में दिया जा सकता है ये। इसमें सरकारी कर्मचारी द्वारा दी गई सेवाएं भी शामिल है। साथ ही साथ कोई गवर्नमेंट ऑफिसर है उसको भी पद्म भूषण मिल सकता है। आगे देखते हैं दोस्तों padma shri. ये है padma shri. Padma shri या इसको पद्मश्री भी बोलते हैं, भारत सरकार द्वारा सिर्फ भारतीयों को दिया जाता है। किसको दिया जाता है दोस्तों? सिर्फ और सिर्फ भारतीयों को दिया जाता है, जो जीवन के विभिन्न क्षेत्रों जैसे कला, शिक्षा, उद्योग, साहित्य, विज्ञान, खेल, चिकित्सा, समाज सेवा और सार्वजनिक जीवन आदि में क्या करते हैं, अनेक विशिष्ट योगदान देते हैं। तो जो भी इन सभी क्षेत्रों में क्या करेंगे दोस्तों, अच्छा योगदान देंगे, उनको क्या किया जाता है? padma shri सम्मान दिया जाता है। भारत के नागरिक पुरस्कारों के पदक्रम में यह चौथा पुरस्कार है। सबसे पहला कौन सा आता है दोस्तों? सर्वोच्च भारतीय नागरिक सम्मान कौन सा है? पद्म भारत रत्न। दूसरा पद्म विभूषण, तीसरा पद्म भूषण और चौथा क्या है अपना? padma shri है। इसके अग्रभाग में क्या लिखा रहता है दोस्तों? padma shri लिखा रहता है, पद्म और श्री देवनागरी लिपि में लिखा रहता है दोस्तों। तो ये था मेन कि पद्म विभूषण क्या होता है, पद्म भूषण क्या होता है और padma shri क्या होता है। क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। अब देखते हैं दोस्तों हम लोग 2018 में किनको किनको मिला है।
दोस्तों पद्म विभूषण 2018 इस बार तीन लोगों को मिला है। कितने लोगों को मिला है दोस्तों? तीन लोगों को मिला है। और किनको किनको मिला है? एक है इलैया राजा, इनको कला और संस्कृति के क्षेत्र में मिला है, ये तमिलनाडु से संबंधित है दोस्तों। पहले बता चुका हूँ पद्म विभूषण कौन देता है, तो भारत का राष्ट्रपति देता है। तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने पद्म विभूषण पुरस्कार तीन लोगों को दिया है और उनके नाम क्या क्या हैं? इलैया राजा, जिनको कला के कला और संगीत के क्षेत्र में दिया गया है, वो तमिलनाडु के थे। गुलाम मुस्तफ़ा, गुलाम मुस्तफ़ा जो कला और संगीत के क्षेत्र में थे, महाराष्ट्र से ताल्लुक़ रखते थे। और एक थे परमेश्वरन जो थे केरल के थे। परमेश्वरन कहाँ के दोस्तों? केरल के हैं। इनको साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में दिया गया है। मतलब तीन लोगों को क्या मिला है दोस्तों? पद्म विभूषण, इलैया राजा, गुलाम मुस्तफ़ा और परमेश्वरन। अगला है दोस्तों पद्म भूषण पुरस्कार। तो इस बार नौ लोगों को पद्म भूषण दिया गया है। किनको किनको मिला है? तो देखिए दोस्तों, पंकज आडवाणी को मिला है खेल के क्षेत्र में, पी क्राइस्टोस क्राइस्टोम को मिला है खेल के क्षेत्र में, महेंद्र सिंह धोनी को मिला है खेल के क्षेत्र में, अलेक्जेंडर कणकीर्ण, क्या है कणकीर्ण, इनको समाज कल्याण के क्षेत्र में मिला है। श्री रामचंद्र नाग स्वामी, इनको ज्योतिष के क्षेत्र में मिला है। वेद प्रकाश नंद, इनको साहित्य के क्षेत्र में मिला है। लक्ष्मण पाई, इनको पेंटिंग के क्षेत्र में मिला है। और अरविंद पारिक, इनको संगीत के क्षेत्र में मिला है। और शारदा सिन्हा, इनको क्या हुआ है दोस्तों? संगीत के क्षेत्र में मिला है। तो कुल नौ लोगों को क्या मिला है दोस्तों? पद्म भूषण पुरस्कार मिला है। याद रखिएगा पद्मश्री पुरस्कार इस बार तिहत्तर लोगों को मिला है। कितने लोगों को मिला है? तिहत्तर लोगों को मिला है। अब ये तिहत्तर के तिहत्तर लोगों को अपने को नाम याद करने का कोई जरूरत नहीं है। हम लोग छत्तीसगढ़ का तैयारी कर रहे हैं तो हमको क्या होना चाहिए, छत्तीसगढ़ में से इस बार किसको किसको पद्मश्री मिला है, ये अपने लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो आप लोग चाहो तो देख सकते हो इन सब का। अब मैं सबका नाम तो नहीं लूँगा, आप लोग वीडियो पॉज करके अगर लिखना चाहते हो नोट कर सकते हो या देख सकते हो एक बार बस, ठीक है। थोड़ा थोड़ा देर में मैं प्ले कर दे रहा हूँ। जैसे अभय बा, अभय बांग और रानी बांग हैं, इनको संयुक्त रूप से मिला था, दावा महाराष्ट्र के हैं, दवा के क्षेत्र मिला है। प्रफुल्ल गोविंद बरुआ, इनको साहित्य और पत्रकारिता के क्षेत्र में मिला है, असम के हैं। ऐसे ही है दोस्तों, ये बाकी लोग हैं, गौड़ा जी हैं कर्नाटक से, और विजय किचलू जी हैं संगीत पश्चिम बंगाल से, ऐसी है। सुश्री एन मारवाई, ये सऊदी अरब के हैं, इनको मिला है। सुश्री वी नाना मल्ल योग तमिलनाडु के हैं। गोवर्धन पानिका उड़ीसा के हैं। मेन ये है दोस्तों, छत्तीसगढ़ से कितने लोगों को इस बार पद्मश्री मिला है? तो दो लोगों को। किनको किनको मिला है? एक दामोदर गणेश बापट, क्या है? दामोदर गणेश बापट, इनको मिला है। और एक कौन है दोस्तों? श्री श्यामलाल चतुर्वेदी। एक कौन है? पंडित श्यामलाल चतुर्वेदी जी को मिला है। इनको साहित्यकार थे और ये पत्रकार भी थे। डॉक्टर पंडित श्यामलाल चतुर्वेदी जी को मिला है छत्तीसगढ़ से, और दामोदर गणेश बापट को मिला है छत्तीसगढ़ से। बात करें दोस्तों अशोक चक्र, उनहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी द्वारा आतंकवादियों से मुठभेड़ में शहीद हुए भारतीय वायुसेना के गरुड़ कमांडो ज्योतिष प्रकाश निराला को क्या मिला है दोस्तों? मरणोपरांत अशोक चक्र मिला है।
तो इस बार अशोक चक्र किसको मिला है? तो गरुड़ कमांडो के थे ज्योति प्रकाश निराला को। किनको मिला है? ज्योति प्रकाश निराला को अशोक चक्र मिला है दोस्तों। याद रखिएगा, अशोक चक्र एकमात्र ऐसा भारतीय सम्मान है, एकमात्र ना कहे, मतलब अशोक चक्र को हमेशा क्या किया जाता है? तो मरणोपरांत दिया जाता है। अशोक चक्र क्या होता है दोस्तों? हमेशा मरने के बाद ही मिलता है। शांति के समय दिए जाने वाला यह सर्वोच्च सैन्य सम्मान है। बीते साल नवंबर में निराला को जम्मू कश्मीर में सेना के साथ तैनात किया गया था। ये कहाँ थे? सेना के साथ तैनात थे ये। वही मेजर विज-, विजयंत बिष्ट को कीर्ति चक्र मिला है। तो इस बार कीर्ति चक्र किसको मिला है दोस्तों? मेजर विजयंत बिष्ट को मिला है। किसको मिला है? मेजर विजयंत बिष्ट को मिला है कीर्ति चक्र सम्मान। और गणतंत्र दिवस के अवसर पर एक को कीर्ति चक्र, चौदह को शौर्य चक्र, अट्ठाईस को परम विशिष्ट सेवा पदक और चार को उत्तर युद्ध सेवा पदम सहित तीन सौ नब्बे लोगों को वीरता पुरस्कार मिला है। तो वीरता पुरस्कार कितने लोगों को मिला है दोस्तों? तीन सौ नब्बे लोगों को वीरता पुरस्कार मिला है। दोस्तों video को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। video अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा दोस्तों। और हाँ, यदि अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल bhupendra mishra को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर सब्सक्राइब कर लिया है तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। और हाँ, video अच्छा लगा हो दोस्तों तो इसको दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा दोस्तों। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।